हम सभी को हर काम सोच समझ कर ही करना चाहिए, पर हमेशा सोचते ही नहीं रह जाना चाहिए। थिंकिंग और ओवर थिंकिंग में डिफरेंस होता है। किसी भी चीज़ के बारे में गहराई से सोचना, उसे एनालाइज करना तो अच्छी बात है, पर किसी भी चीज़ के बारे में हमेशा ही सोचते रह जाना, जैसे कि लाइफ वहीं पे आके अटक गई हो, किसी और काम में मन न लगना और सोच सोच के अपनी तबीयत खराब कर लेना, नींद ना आना, ये सभी लक्षण हैं ओवर थिंकिंग के। जब ओवर थिंक करने की आपकी हैबिट बन जाती है, तब आपको छोटी और बड़ी प्रॉब्लम में कोई फ़र्क नज़र नहीं आता है। आप छोटी छोटी बात पे स्ट्रेस लेना शुरू कर देते हैं। इसलिए इसे अपनी हैबिट मत बनने दीजिए, क्योंकि जब चीज़ें बिगड़ती हैं तो बिगड़ती ही चली जाती हैं, अगर उसको वक्त पे कंट्रोल ना कर लिया जाए या उसे रोक ना लिया जाए। आप खुद से ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि क्या आप पाँच या दस साल पहले ऐसे ही थे? क्या चीज़ों को लेके इतना ओवर थिंक किया करते थे या चीज़ों को इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते थे? तो आपको उसका जवाब मिल जाएगा। आपको ये पता चल जाएगा कि अब आप कितना ओवर थिंक करने लगे हैं। और अगर आप पहले भी इसी तरीके से ओवर थिंक किया करते थे, छोटी-छोटी बातों पे स्ट्रेस लिया करते थे, चीज़ों को जल्दी भुला नहीं पाते थे, तो अब ये हैबिट आपकी बन चुकी है, ये आपकी पर्सनैलिटी में शामिल हो चुकी है। अब आपको सीरियसली इसके लिए कुछ करना होगा, क्योंकि आप अपनी मेंटल हेल्थ गंवा रहे हैं और इसके साथ साथ आपकी प्रोडक्टिविटी भी ख़त्म होती जा रही है। अब आप कैसे समझेंगे कि आप ओवरथिंक करने लगे हैं? अगर आप किसी बात को जल्दी भुला नहीं पाते हैं, लगातार उसके बारे में सोचते रह जाते हैं, आपके मन में एक डर या घबराहट बनी रहती है अपने पास्ट या फ्यूचर को लेके, आपका किसी काम में मन नहीं लगता है और दिन भर दिमाग में कुछ ना कुछ चलता रहता है, जिस वजह से आपको जल्दी नींद नहीं आती है और जब आप सुबह उठते हैं तो थकान, कमजोरी सा महसूस करते हैं। आप में कॉन्फिडेंस भी ख़त्म होता जा रहा है और आपके दिमाग में negative thoughts आने लगे हैं, तो आप समझ लीजिए कि आप ओवर थिंक करने लगे हैं। अगर इसे रोका ना गया तो ये कोई सीरियस मेंटल इशू क्रिएट कर सकता है। ओवर थिंक को रोकने के कई तरीके हैं, जैसे कि मेडिटेशन। अगर आप ओवर थिंक या स्ट्रेस को दूर करने के लिए मेडिटेशन करते हैं तो बहुत अच्छा करते हैं, अगर नहीं करते हैं तो अब से शुरू कर दीजिए, क्योंकि ये आपके माइंड को रिलैक्स करता है। बिजी रहिए, कुछ भी ऐसा करिए जो कि आपको खुशी दिलाती है। कोई भी हॉबी या कोई भी एक्टिविटी जिसमें भी आपका मन लगता है उसे अपने रूटीन में शामिल कीजिए। भले ही आपके दोस्त आपके स्ट्रेस या एंग्जाइटी को दूर करने में कोई मदद ना कर सके, पर आप उनके साथ कुछ वक्त बिताइए, आप बेटर फील करेंगे। अकेले वक्त बिताना कम कीजिए, अकेले में ओवर थिंकिंग ज़्यादा होती है। लोगों के बीच में आप जब जाएंगे तो आप उनसे बहुत कुछ सीखेंगे। हो सकता है जिस प्रॉब्लम को आप बड़ी प्रॉब्लम समझ रहे हैं वो दूसरों के लिए एक छोटी सी प्रॉब्लम हो। आज तब भी आप देखेंगे कि वो किस तरीके से ऐसे में भी खुश रहते हैं।
आपको प्रॉब्लम्स के साथ डील करना आएगा। आप अपने प्रॉब्लम्स या स्ट्रेस को खुद पे हावी नहीं होने देंगे। ज़्यादातर लोग अपने पास्ट और अपने फ्यूचर के बारे में सोच सोच के परेशान रहते हैं। सभी को अपने फ्यूचर की या अपने बच्चों के फ्यूचर की चिंता रहती है, लेकिन कुछ लोग फ्यूचर के बारे में इतना ज़्यादा सोचने लगते हैं कि वो ये भूल जाते हैं कि उनके पास प्रेजेंट है, जिसमें लिया गया सही डिसीजन, सही एक्शन उनके फ्यूचर को बदल सकता है। इसलिए जो समय अपने पास है उसका सही इस्तेमाल कीजिए, फ्यूचर तो अपने आप ही संभल जाएगा। इसी तरीके से कुछ लोग अपने पास्ट में हुए कुछ बैड इंसिडेंट्स के बारे में ही सोचते रह जाते हैं। अगर उनके साथ कुछ भी बुरा हुआ होता है या किसी ने कुछ कह दिया या किसी ने उनके साथ कुछ बुरा कर दिया तो उसको जल्दी भुलाते नहीं और उसके बारे में सोचते रह जाते हैं। अगर प्रेजेंट में खुशी खुशी जीना है तो उन सभी बैड मोमेंट्स को भुलाना पड़ेगा। अगर कुछ याद ही रखना है तो अपने पास्ट में हुए जो भी गुड मोमेंट्स हैं उनको याद रखिए, अपने एक्सपीरियंस याद रखिए जिनसे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आगे, और उन सभी मिस्टेक्स को याद रखिए जो आपको आगे नहीं करने हैं। बाकी कुछ भी याद रखने लायक नहीं होता है। आप जैसे दूसरों के साथ बिहेव करते हैं सेम वैसे ही दूसरों से एक्सपेक्ट भी करते हैं। जब सेम चीज़ आपको नहीं मिलती है तो आप स्ट्रेस ले लेते हैं। आप ये सोचते हैं कि उसने आपके साथ ऐसा क्यों किया। आपका कंट्रोल खुद पे है, आपकी सोच पे है, लेकिन आपका दूसरों पे या दूसरों की सोच पे कोई कंट्रोल नहीं है। इसलिए पॉजिटिव बने रहिए और दूसरों से एक्सपेक्ट कम करिए। ये बात आप ध्यान रखिएगा कि सब कुछ अपने हाथ में नहीं होता है। जो चीज़ें अपने कंट्रोल में बस आप उसके बारे में सोचिए, जो चीज़ें अपने कंट्रोल में नहीं है उसके बारे में सोच सोच के अपने आप को परेशान मत कीजिए। जो चीज़ें आपके कंट्रोल में है बस आप उन्हें ही बदल सकते हैं, और जो चीज़ें नहीं कंट्रोल में है उसे वक्त पे छोड़ दीजिए। वक्त के साथ साथ कुछ चीज़ें अपने आप ही बदल जाती हैं। हम सभी इंसान हैं, भगवान तो नहीं है जो सब कुछ बदल सकते हैं। अगर आप ओवर थिंक इसलिए करते हैं कि किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिल सके तो ओवर थिंक करना सही है, क्योंकि आपको किसी प्रॉब्लम से मुक्ति मिल रही है। पर अगर आप ओवर थिंक किए जा रहे हैं पर आपको प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं मिल पा रहा है तो आप सोचना बंद कर दीजिए, क्योंकि हर चीज़ें आपके कंट्रोल में नहीं होती हैं। कुछ लोग सॉल्यूशन की जगह प्रॉब्लम के बारे में ही सोचते रह जाते हैं और राई का पहाड़ बना लेते हैं। अगर आपको किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं मिल रहा है तो आप किसी से राय ले सकते हैं, पूछ सकते हैं कि आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्योंकि जितनी जल्दी आप प्रॉब्लम से बाहर निकल सकेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा होगा। प्रॉब्लम तो तभी सॉल्व होगी जब आप कोई एक्शन लेंगे, सोचने से कुछ नहीं होगा। इसलिए एक प्रॉब्लम्स की लिस्ट बनाइए, उन सभी प्रॉब्लम्स को लिखिए जिसके बारे में आप हमेशा सोचते रहते हैं। फिर उन प्रॉब्लम्स को टिक कीजिए जो कि आपके कंट्रोल में है, यानी जिसके लिए आप कुछ कर सकते हैं। क्या करना है, क्या एक्शन लेना, उसी के सामने लिख दीजिए।
कभी कभार बहुत सी प्रॉब्लम्स एक दूसरे से रिलेटेड होती हैं। जब मेन प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है तो बाकी प्रॉब्लम्स भी अपने आप सॉल्व हो जाती हैं। इसलिए सोचने में टाइम नहीं वेस्ट करना है, बल्कि एक्शन लेना है। अच्छी नींद लेने की कोशिश कीजिए। सोने से पहले कुछ पॉजिटिव सोचिए, खुद से कुछ पॉजिटिव बोलिए, जैसे मेरा कल का दिन आज से बेटर होगा। इसी तरीके से कुछ भी आप खुद से बोलिए जिससे कि आपको अच्छा लगे, अच्छा महसूस हो और आपका स्ट्रेस कम हो सके। अगर आपको नींद नहीं आती है रात को तो आप हेड मसाज कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई हेड मसाजर है तो उससे अपना हेड मसाज कीजिए या किसी से करवाइए। इससे क्या होगा, आपके हेड का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा, आपका स्ट्रेस कम होगा और आपको नींद बहुत अच्छी आएगी। अच्छी नींद लेना बहुत ज़रूरी है। यह आपके मेंटल हेल्थ के लिए अच्छा है और आपके फिजिकल हेल्थ के लिए भी अच्छा है। लाइफ में कुछ नया चेंज लाइए। जब आप वही बोरिंग से रूटीन फॉलो करते हैं, वही पुराने घिसे पिटे माहौल में रहते हैं, तो पुरानी बातों को भुलाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, क्योंकि वो सभी बातें इन्हीं सबसे कनेक्टेड होती हैं। जब कुछ नया करेंगे, अपने रूटीन में कुछ नयापन लाएंगे, अपने घर के माहौल में थोड़ा सा नयापन लाएंगे, तो आपकी लाइफ में भी कुछ नई चीज़ें होंगी, आपके माइंड में भी कुछ नया आएगा और पुरानी बातों का भूल पाएंगे। आप कहीं बाहर जा सकते हैं घूमने फिरने के लिए, अपने रूटीन में थोड़ा बदलाव लाइए। अगर आप एक हाउस वाइफ हैं तो नए नए डिश ट्राई कीजिए, घर के अंदर कुछ बदलाव लाइए, उसमें इंटीरियर डेकोरेशन में थोड़ा सा चेंज लाइए। देखिएगा आप पुरानी बातों को भूल भी पाएंगे और लाइफ में कुछ नया हो भी पाएगा। कंपटीशन का दौर है, एम्बिशियस होना भी सही है, पर ओवर एम्बिशियस होना सही नहीं है, क्योंकि आपको फेल होने का डर बना रहता है। कोई भी फेल नहीं होना चाहता है, पर फेल होने का मतलब ये नहीं है कि आपको दूसरा मौका नहीं मिलेगा। आपका काम है कोशिश करते रहना। आपका कंट्रोल केवल एफर्ट्स में है, ना कि रिजल्ट में। रिजल्ट की चिंता आपको नहीं करनी है, बल्कि कोशिश करते रहना है। फेवरेट सॉन्ग सुना कीजिए, कान में हेडफोन लगा लिया करिए और कोई भी पीसफुल सॉन्ग या मोटिवेशनल सॉन्ग सुनिए। नेगेटिव लोग और नेगेटिव थॉट से तो बच के ही रहिए। नेगेटिव लोग डरे हुए को और भी डरा देते हैं। वो सब चीज़ें आपके दिमाग में भर देंगे जिसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। आपके दिमाग में negative thoughts आने लगेंगे। और उन वीडियोस को भी देखने से बचें जिससे कि आपकी overthinking की प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ जाती है। जब भी आपको लगे कि आप overthinking और बढ़ रहे हैं तो आप अपने माइंड को डाइवर्ट करने की कोशिश कीजिए और वो सभी Tips फॉलो कीजिए जो कि मैंने आपको आज के वीडियो में बताए हैं। हम सभी कभी ना कभी ओवरथिंक करते ही हैं। ये डिपेंड करता है कि हम किस चीज़ को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं। जिन चीज़ को हम ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं उनके बारे में ज़्यादा सोचते हैं। तो ये आपके हाथ में है कि किस चीज़ को आपको ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना है, किसको कम। तो आपको समझ में आ गया होगा कि मैं कहना क्या चाहती हूँ। देखिए, ज़िंदगी लंबी है, इसे यूं ही सोचकर बर्बाद नहीं करना है, बल्कि मूव ऑन करना है। मेरे चैनल पे आपको इसी तरीके के वीडियोस मिलते रहेंगे, इसलिए मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। So see you in the next video. Thank you.